हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. क्या आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में मैकेफी एंटीवायरस के फेक पॉपअप या फेक नोटिफिकेशन आ रहे हैं? तो इसको अपने कंप्यूटर से पूरी तरह से कैसे हटाएं, पूरी तरीके से कैसे बंद करें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर जैसा मैं करूं आप बस मुझे फॉलो करते जाइए। देखिए, सबसे पहले अगर मैकेफी एंटीवायरस की वजह से आपकी स्क्रीन पूरी तरीके से ब्लॉक हो गई है तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल, शिफ्ट और स्केप बटन को एक साथ दबाना है। तो यहाँ पर टास्क मैनेजर ओपन हो जाएगा, ठीक है। और अब आप यहाँ पर ऐसा स्क्रॉल करके चेक कर सकते हैं, देखिए कितने सारे मैकेफी के, अ, प्रोसेस चालू हैं। तो आप राइट क्लिक करें हर प्रोसेस पे और एंड टास्क करते जाएं, एंड टास्क करते जाएं एक एक करके, ठीक है। सबके टास्क को एंड कर दे, पूरा आप एक एक करके सबको एंड कर दे। मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, बट आप सबको एंड टास्क करते जाएं, ठीक है। अब इसके बाद दूसरा तरीका, यहां पर आए स्टार्ट बटन पे और सेटिंग्स में चले जाएं। इसके बाद यहां पर सिस्टम पे क्लिक करें और यहां पर आप नोटिफिकेशंस पे आ जाएं। अब देखिए यहां पर होगा नोटिफिकेशंस, तो यहां से आप नोटिफिकेशन को बंद कर दें, ठीक है। ये बंद करने के बाद साइड में आपको यहां पर देखिए नीचे की तरफ दिखाई देगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, तो आपको इस पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहां पर जनरल का ऑप्शन होगा, इस पे क्लिक कर लें और ध्यान से इन तीनों को आपको ऑफ करना है। ये ऑफ क्यों करना है, देखिए ये आपकी एडवर्टाइजिंग आईडी को ट्रैक करते हैं, एडवर्टाइजर लोग आपकी एडवर्टाइजिंग आईडी को ट्रैक करते हैं और आपको एंटीवायरस के एड्स पॉपअप शो कराते रहते हैं। तो आप इन तीनों को ऑफ करें ध्यान से, ठीक है। अब यहां से बाहर निकले। अब देखिए हमें मैकेफी की सर्विसेज को डिसेबल करना है, तो इसके लिए स्टार्ट बटन पे जाएं और यहां पर आप लिखें सर्विसेज, सर्विसेज सर्च कर लें, तो ये आपको सर्विसेज दिख जाएगा, इसे आप ओपन करें। इसके बाद यहां पर आपको नेम दिख रहा है, तो कहीं पर भी कोई भी एप्लीकेशन पे एक बार माउस से क्लिक कर लें, ठीक है, इस तरीके से। अब आप अपने कीबोर्ड से एम दबाएं, एम बटन दबाएं। इसके बाद देखिए यहां पर आपको मैकेफी का ये सब ऑप्शन दिखाई देंगे, तो मैकेफी एक्टिवेशन सर्विस पे राइट क्लिक करें और यहां पर प्रॉपर्टीज पे क्लिक करें, यहां स्टार्टअप टाइप में जाएं, क्लिक करें और मैनुअल होगा तो इसे डिसेबल कर दें और यहां पर ओके कर दें, ठीक है। इसी तरीके से आपको जितने भी मैकेफी के हैं मैनुअली सबको एक एक करके करना होगा, ठीक है। आप इसे कर लें, ठीक है।
अब यहाँ पर आखिर में आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउजर में जाना है, ठीक है। क्रोम ब्राउजर ओपन कर लें। यहाँ पर साइड में आपको ऊपर की तरफ दिखेगा थ्री डॉट, ठीक है, ये तो आप इस पे क्लिक करके इसे ओपन कर लें। यहाँ पर अब आपको एक्सटेंशंस दिखाई देगा, इस पे क्लिक कर लें। यहाँ पर मैनेज एक्सटेंशन दिखाई देगा, इस पे क्लिक कर लें। यहाँ पर अगर आपको कोई सस्पिशियस, अ, एक्सटेंशन दिखती है या फिर मैकेफी दिखता है तो इसे रिमूव कर दें, अ, ठीक है, इसे रिमूव कर दें। इसके बाद वापस से आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे जाना है, स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आए, आपको सेटिंग्स दिखाई देगा, सेटिंग्स पे ओके करें। अब इसके बाद यहाँ पर प्रिवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करें, नीचे की तरफ आए, यहाँ पर आप देख पाएंगे नीचे साइट सेटिंग्स, इस पे क्लिक करें, स्क्रॉल करें नीचे, यहाँ पर आप देख पाएंगे नोटिफिकेशंस, इस पे क्लिक करें और don't allow site to send notification, इस पे क्लिक करके यहां से टिक कर दें। यहां पर आप देख पाएंगे बहुत सारी नोटिफिकेशंस होगी। अगर आप किसी से अनफैमिलियर हैं, जो आपके काम की नहीं लग रही है, आपको किसी पे शक है, तो, अ, इस पे क्लिक करें और रिमूव कर दें नोटिफिकेशन को, ठीक है। इस तरीके से आप रिमूव कर दें। इसके बाद दोबारा प्रिवेसी एंड सिक्योरिटी पे जाएं और यहां पर आपको थर्ड पार्टी कुकीज पे क्लिक करना है और यहां पर see all site data permission पे क्लिक करें। तो देखिए यहां पर आपको बहुत सारे, अ, कुकीज दिख जाएगी। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, बेफिक्र होके, अ, डिलीट ऑल डेटा यहाँ पर आप क्लिक कर दें, ठीक है। डिलीट ऑल डेटा पे इस तरीके से क्लिक कर दें, ठीक है। और इसके बाद आखिर में आपको स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पर रन पे चले जाना है। यहाँ पर आपको देखिए क्या लिखना है, ध्यान से देखिए, ऐप विज डॉट सी पी एल और ओके कर दें, ठीक है। ओके करने के बाद यहाँ पर आप, अ, अनस्टॉलर प्रोग्राम में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको अगर मैकेफी दिखता है तो आप यहाँ पे अनस्टॉल करें इसे, और मैकेफी से रिलेटेड मैकेफी एडवाइजर दिखता है तो उसे भी अनस्टॉल कर दे, हटा दे। कुछ ऐसा आपको मैकेफी से मिलता जुलता दिखता है तो आप उसे अनस्टॉल कर दें, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर से पूरी तरीके से मैकेफी के पॉपअप को हटा पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। बाय बाय।